नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आप BA Exam में 60% से भी ज़्यादा मार्क्स ला सकते हैं और कितने नंबर के जो प्रश्न होते हैं उसके लिए कितने पेज आपको लिखना है ये भी हम आपको बताएंगे। इसके लिए कुछ बेसिक आपको टिप्स एंड ट्रिक देंगे। वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा। यदि आप BA, B.Sc, B.Com या MA, MSc, M.Com या किसी भी Graduation या पोस्ट Graduation लेवल की तैयारी करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा, काफ़ी यूजफुल साबित होगा आपके लिए। क्योंकि इस वीडियो में जो भी हम आपको टिप्स एंड ट्रिक देने वाले हैं वो आपके नॉलेज से भी ज़्यादा मार्क्स दिलाएगी। तो आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। आपको बता दें कि हमने एक प्रॉपर वीडियो बनाया था BA Exam me copy kaise likhe। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक ऊपर आई बटन में मिलेगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप जाकर ज़रूर देख लेंगे। आपको भी एक बात पता होगा कि जो भी एग्जामिनर आपके कॉपी चेक करते हैं उनके पास उतना समय नहीं रहता है जो आपके कॉपी को उतना बारीकी से पढ़े, इसलिए आपको किस तरह कॉपी लिखना है ताकि एग्जामिनर का जो इम्प्रेशन जो है आपके कॉपी पे पड़े। तो आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, कुछ बेसिक टिप्स एंड ट्रिक आपको देते हैं। बात करते हैं पहले नंबर टिप्स की। तो देखिए, जो भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं सारे प्रश्नों का आपको जवाब देना है। इससे होगा ये कि जो भी एग्जामिनर जो है आपके कॉपी चेक करेंगे उनको पता ये चलेगा कि आपने जो भी प्रश्न है उसका सारे प्रश्नों का उत्तर दिया है। देखिए, एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा कि एग्जामिनर के पास उतना समय नहीं रहता है कि आपका जो भी आंसर है उससे बारीकी से पढ़े, इसलिए आप क्या करेंगे, जो भी क्वेश्चन है यानी सारे प्रश्नों का आपको उत्तर अपने शब्दों में जरूर देना है। अब चलिए बात कर लेते हैं टिप्स नंबर टू की। अच्छी हेड राइटिंग में लिखिए और आपको जो भी इम्पोर्टेंट वर्ड लगे उससे अंडरलाइन जरूर करें। इससे भी टीचर पे जो है अच्छा इंप्रेशन बनता है, उससे लगता है कि बच्चे जो है कुछ जानते हैं इसलिए ये इतने बारीकी से लिखे हैं। अब चलिए बात कर लेते हैं टिप्स नंबर थ्री की। इसमें करना क्या है, आपको लैंग्वेज का सिलेक्शन जरूर करना है। लैंग्वेज सिलेक्शन का मतलब ये हुआ, वैसे वर्ड जो आपको हार्ड लगता हो तो वैसे वर्ड को आप जो है इंग्लिश या हिंदी दोनों में आप करके लिख सकते हैं, या ऐसे वर्ड जिसका मीनिंग जो है सेम होता है हिंदी और इंग्लिश में उसे आप इंग्लिश में भी लिख सकते हैं। इससे भी टीचर पे अच्छा इंप्रेशन बनता है। अब चलिए बात कर लेते हैं टिप्स नंबर फोर के। सबसे इम्पोर्टेंट टिप्स है, काफ़ी सारे छात्र इसमें कंफ्यूज कर जाते हैं, उसे पेपर का जो है मैनेजमेंट नहीं कर पाते हैं, यानी उन्हें ये पता नहीं चल पाता है कि जो हमारा बीस नंबर का प्रश्न है उसे कितने पेजों में लिखना है, जो हमारा दस नंबर के प्रश्न है उसे कितने पेजों में लिखना है, और जो हमारा पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है उसे कितने पेजों में लिखना है। तो सबसे पहले समझ लीजिए, आपका जो भी क्वेश्चन बीस मार्क्स का होता है उसे आप छः मिनिमम और सात मैक्सिमम, इससे ज़्यादा पेज में नहीं लिखना है, क्योंकि आपको समय का भी वहाँ पे प्रतिबंध रहता है। जो आपका समय दिया जाता है बहुत ही कम दिया जाता है, उतना ही कीजिएगा तो आपका जो समय है ख़त्म हो जाता है। तो बीस पेज का, सॉरी बीस मार्क्स का जो भी क्वेश्चन होगा उसे छः पेजों में लिखेंगे, पंद्रह मार्क्स का जो भी आपका क्वेश्चन होगा उसे पाँच पेजों में लिखेंगे और दस मार्क्स का जो भी आपका क्वेश्चन होगा उसे चार पेजों में लिखेंगे। और लिखेंगे तो यहाँ पे पाँच पॉइंट देकर जरूर आप देंगे। पहला है भूमिका, दूसरा प्रस्तावना और तीसरा है पक्ष और चौथा है विपक्ष और पांचवा है निष्कर्ष। ये पांच पॉइंट बनाकर आप जरूर लिखेंगे। अब चलिए बात कर लेते हैं आखिरी टिप्स के, टिप्स नंबर पाँच की।
टिप्स नंबर पाँच भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप कोशिश क्या करेंगे, जो भी प्रश्न होगा यानी जो भी ज़्यादा मार्क्स का क्वेश्चन होगा पहले आप कोशिश करेंगे उसका आंसर देने का। स्टूडेंट करते क्या है कि जो भी कम मार्क्स के क्वेश्चन होते हैं उससे पहले उनका आंसर दे देते हैं, तो बाद में होता क्या है, समय जब खत्म होने लगता है तो ज़्यादा मार्क्स का प्रश्न का जो है वो कम पेजों में आंसर देते हैं, तो इससे भी उनका जो नंबर है कम मिलता है। तो कोशिश करेंगे जो भी आपका ज़्यादा मार्क्स का क्वेश्चन होगा पहले उसे आप जो है लिखें। यही आपका कुछ बेसिक पांच टिप्स एंड ट्रिक्स था। ये अगर आप फॉलो करेंगे तो आप एग्जाम में अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कर दें। ऐसे ही अपडेट पाने के लिए आप जो है हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करके सारे व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।